दोस्तों, अभी चार जनवरी है 2024 और मैं आया हूँ यूपी में, मेरे गांव में, जो प्रतापगढ़ ज़िले में पड़ता है। प्रतापगढ़ ज़िले से कम से कम पौना घंटा दूर है, एकदम देहात इलाका है। और अभी सुबह साढ़े आठ बज रहे हैं। तो किसी ने रिक्वेस्ट की थी कि यार सुबह सुबह एक, या तुम्हारे गांव का एक व्लॉग बनाना। तो आपको बता दूं कि सुबह मैं जहाँ पे खड़ा हूँ वहाँ से थोड़ी देर पीछे अगर आप देखोगे तो आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, और कुछ देर आगे भी देखोगे तो आपको कुछ दिखाई नहीं देगा। इतना घना कोहरा है जो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। और साढ़े आठ बजे आज बहुत दे, देर में उठा क्योंकि कल थक गया था, टूर कर रहा था तो ट्रैवल कर रहा था तो बाय ट्रेन। तो कम से कम कम से कम सत्ताईस अट्ठाईस घंटे के ट्रैवलिंग के बाद कल आराम किया। उसके बाद आज जब उठा हूँ अभी तो ओस की बूंदें पड़ रही है और बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है। और मैंने ये एक, आप इसको कंटा बोलते हैं क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता, ये पहना हूँ, टी शर्ट पहना हूँ फुल, उसके अंदर एक इनर पहना हूँ, इसके अलावा सेम ऐसे ही एक पैंट पहना हूँ और उसके अंदर भी एक इनर पहना हूँ, और बाकी जो और पहनते हैं वो पहना हूँ। तो कुल मिला के इतनी ठंडी पड़ रही है जिसका कोई हिसाब किताब नहीं है। ये है बांस के पेड़ जो आपको बहुत कम देखने को मिलेंगे। चलिए सामने से दिखाता हूँ। ये है बांस के पेड़ दोस्तों, लाइन से चार पांच जगह देख सकते हैं। और खेतों का हाल जैसे अगर देखोगे तो अभी जस्ट धान लगा हुआ है, धान लगा हुआ है, देख सकते हैं। और ये जो यहाँ पे मैं चढ़ रहा हूँ इसे हम भीटा कहते हैं। वैसे छोटा है ये, ऐसे जो बड़ी बड़ी जो जगह होती है उसे हम भीटा कहते हैं। भीटा मतलब वो थोड़ा सा ऊपर चढ़ के चढ़ के हैं ना लोग, उसको बोलते हैं। गांव में होता है। यहाँ से जो नज़ारा है वो अच्छा दिखता है, लेकिन बात ये है कि सुबह का वक्त है, यहाँ पे इतना कोहरा है कि आपको समझ में नहीं आता होगा। ये देख सकते हैं मैं चढ़ गया हूँ ऊपर, और आपको ये जो नज़र आता होगा ये दोस्तों ये बबूल के झाड़ है जंगली वाले। और ये देख सकते हैं भीटा यहाँ से यहाँ तक है, उसके बाद खेत है। पूरा पूरा फॉगी नज़र आता होगा, देख सकते हैं। थोड़ा बहुत आपने देख लिया होगा हल्का फुल्का। बहुत ज़्यादा फॉगी है दोस्तों, बहुत ज़्यादा फॉगी है। थोड़ा सा फॉग कम होगा तो मैं और चीज़ दिखाने की कोशिश करूँगा, लेकिन सुबह साढ़े आठ पौने नौ के बीच में इतना ज़्यादा फॉग है कि आपको और मैं दिखा ही नहीं पा रहा हूँ। बाजू में ये जो पेड़ वगैरह है, इसके आगे नदी है। I hope मैं दिखा पाऊँ आपको। मैं आपको मेरी इधर की नदी की इधर लेकर आया हूँ। छोटी सी नदी है, लेकिन आप देख सकते हैं अभी यहाँ पे इतनी शांति है, इतनी शांति है ना, जिसका कोई अंदाज़ा नहीं है। देख सकते हैं बबूल के पेड़ों से घिरी है नदी। नदी के दोनों साइड बबूल के पेड़ है और ये नदी। इसमें पानी फ़िलहाल काफ़ी कम है, बह रहा है पानी, लेकिन बहुत ज़्यादा पानी नहीं है। लेकिन एक वक्त आता है ना, इतना पानी होता है, इतना पानी होता है कि आसपास किनारे पे भी खड़े रहना नामुमकिन होता है दोस्तों। दोस्तों थोड़ी देर पहले आपको इस जगह का नज़ारा दिखाया था, भीटा था यहाँ पर, है अभी भी, लेकिन उससे बड़े जो भीटा है वहाँ पर मैं मौजूद हूँ फ़िलहाल। ये देख सकते हैं, मस्त यहाँ पे आके मैं अपना टाइम पास करता हूँ। ये एकदम टॉप की जगह है मेरे गांव में। आप इसे ऐसा जगह पकड़ लीजिए जहाँ पर आके बैठोगे तो आपका मन शांत हो जाएगा। ये इतनी ऊंची जगह है कि यहाँ पे जो बिजली के तार के खंभे लगे हैं वो भी इसके हिसाब से नीचे है। ऑलमोस्ट नौ बजे रहे सुबह के, लेकिन कोहरा छटता हुआ नज़र नहीं आ रहा दोस्तों। कुल में मिला के ये जो नज़ारा है गांव का, ये आम दिन के हिसाब से रेगुलर ऐसे ही रहता है। और कल हवा नहीं चल रही थी, कल बारिश हो रही थी यहाँ पर। कल मैं भी जब उतरा तो बारिश का सामना मुझे करना पड़ा, तो आज हवा चल रही इसलिए कोहरा ज़्यादा है और ठंड भी ज़्यादा है। मैं खड़ा हूँ यहाँ पर पेड़ों की छाँव में, और यहाँ पे जस्ट बाजू में ये बांस का पेड़ है। और अगर मैं एकदम साइलेंट होता हूँ, मैं यहाँ पर साइलेंट होता हूँ तो आपको सुनाई देगी कि बांस के पेड़ों से किस तरह से ओस की बूंदें गिर रही है और टप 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 आपको बहुत अच्छा लगेगा सुनकर।
और ठीक बाजू में सरसों उगाया गया है, देख सकते हैं आप। दोस्तों अभी भी ओस है, अभी भी फॉग वेदर है एकदम। और इतना फॉग वेदर में मैंने वो अपना कंटा अफसर का निकाल दिया है। और ऐसा लगता है थोड़ी देर में गांव में आकर इस फॉगी वेदर में टोपी निकाल कर कभी-कभी तो लगता है अपन ही भगवान है। <laughs> इतना ठंडी, क्योंकि अब क्या बताऊँ दोस्तों, बहुत ठंड है, बहुत ज़्यादा ठंड है। ये आप देख सकते हैं धान है, गेहूं गेहूं। इस धान को अगर आपने देखा होगा, गेहूं का धान है, इसे ठीक बाजू में ये महुआ का पेड़ है। आपको ये शहरों में बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। महुआ का पेड़ है ये, इसके बाजू वाला। फल तो फिलहाल लगे नहीं है, लेकिन दोस्तों जब फल लगते हैं ना तो फल फूल जो है, फूल गिरता है और पूरे गांव के बच्चे उस फूल को इकट्ठा करते हैं। महुआ का जब फूल गिरता है तो उसके बाद उसका वो गुलगुला कुछ एक तरह खाने का चीज़ बनाते हैं और उसको अलग अलग चीज़ों में यूज़ भी किया जाता है। बहुत ही बढ़िया होता है महुआ के फूल। अभी अभी मौसम में बिल्कुल नहीं है। ये सामने जो आप देख रहे हैं ये धान के खेत के बाजू में सरसों का खेत है। आपको हल्का हल्का नज़र आता होगा और बहुत प्यारा लग रहा होगा। देख सकते हैं इस एंगल से और अच्छा लगता होगा आपको। ये एक और एंगल से आप देख सकते हैं सरसों के खेत, काफ़ी सरसों फुला गई है और काफ़ी अच्छी लग रही है।
दोस्तों, आठ से नौ बजे के आसपास मैं घर से बाहर था अभी और आपको मेरे गांव की कुछ झलकियाँ मैंने आपको दिखाई और मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और वाकई में हल्का सा कोहरा फाइव परसेंट कम हुआ है, लेकिन कोहरा तो है, कोहरा है और ऐसे ही पूरे दिन भर रहने वाला है। और सूरज की किरणें मुझे लगता नहीं कि आज निकलेंगी। दोस्तों I hope आपको वीडियो अच्छा लगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो कुछ इस चैनल में मैं आगे भी इस तरह की वीडियो बनाऊंगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया देखने के लिए।